नमस्कार, आप देख रहे हैं power talks. OLA एक स्टार्टअप जो राइड-शेयरिंग प्लेटफॉर्म की तरह शुरू हुआ था और अब भारत में ईवी सेगमेंट में काफी आगे चल रहा है। तो आज खबर है OLA फ्यूचर फैक्ट्री से, जहां कुछ दिन पहले ही ओला कस्टमर डे सेलिब्रेट हुआ और साथ में लॉन्च हुआ ओला S1 Pro scooter का सॉफ्टवेयर। अब सबको तो यही लग रहा था कि एक दिन के मेन्यू में ये दोनों चीज़ें ही होने वाली है, लेकिन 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 इसके अलावा भी ओला ने कस्टमर को सरप्राइज दे दिया। जी हाँ, ओला ने अपनी अपकमिंग electric car का टीजर लॉन्च कर दिया है, वो भी एक या दो नहीं बल्कि 3 electric car. जी हाँ, इवेंट के दौरान कंपनी के सीईओ भावेश अग्रवाल ने एक टीजर लॉन्च किया। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस 30 सेकंड के टीजर में एक से ज़्यादा electric car नजर आ रही है। टोटल 3 electric car आप इस टीजर में देख सकते हैं। अब रिपोर्ट्स की माने तो कंपनी एक ही साथ हैचबैक, एसयूवी और सेडान electric car पर काम कर रही है। वहीं ओला का जो सेडान लुक है वो काफ़ी एरोडायनामिक है, क्योंकि पेट्रोल वेरिएंट में ऐसा लुक लाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। जितना टीजर में दिख रहा है उस हिसाब से इसमें वेज शेप फ्रंट और इनबिल्ट एलईडी लाइट नजर आ रही है। इन तीनों electric car की स्पेसिफिकेशन और फीचर्स डिटेल में अभी सामने नहीं आई है और भाविश अग्रवाल का कहना है कि कार से जुड़ी सारी डिटेल इस साल 15 अगस्त को डिस्क्लोज हो जाएंगी। अब इसके फीचर्स के साथ साथ आपको इसके प्राइस जानने की भी एक्साइटमेंट हो रही होगी। तो कुछ रिपोर्ट्स का कहना है कि OLA Electric Car की कीमत 10 लाख रुपए से ज़्यादा हो सकती है। मतलब ये कि ओला की अब सीधी टक्कर होगी टाटा महिंद्रा से, जो पहले ही ईवी मार्केट में मजबूत पकड़ बना रहे हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही देखते रहिए Power Talks. शुक्रिया।